नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। आज की हम बात कर रहे हैं पेरिस ओलंपिक की, जहां पर Paris Olympic 2024 हो रहा है। भारतीयों का जलवा जो है कायम है और यहां पर आज अपन बात करेंगे कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की। कौन-कौन से इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं, क्या-क्या भारत ने अब तक किया है, कितने हमने मेडल अभी जीते हैं, कितने मेडल और जीतने की उम्मीद है, तमाम बातों की बात करेंगे Paris Olympic 2024 के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं पेरिस ओलंपिक की। तो पेरिस ओलंपिक जैसा कि आपको पता है चालू है अभी, है ना। तो यहाँ पर Paris Olympic 2024 ये इसका लोगो, और आज अपन बात करेंगे इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की। चलिए देखते हैं इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। यहाँ पर सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं कि 26 जुलाई से 11 अगस्त तक, 26 जुलाई से लेकर 11 अगस्त तक चलने वाले पेरिस ओलंपिक में 5 रिजर्व सहित कुल 117 भारतीय एथलीट जो हैं वो पदक की शामिल, पदक की तलाश में हैं। यानी कि ये जीके का क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि यहाँ पर जो है कुल कितने भारतीय एथलीट जो है वो Paris Olympic 2024 में भाग लेने वाले हैं। Paris Olympic 2024 कब से शुरू होने वाला है, जीके के क्वेश्चन के रूप में करंट जीके में ये पूछा जा सकता है कि 26 जुलाई से 11 अगस्त तक चलने वाला ये पेरिस ओलंपिक जो है इसमें भारतीय कितने एथलीट भाग ले रहे हैं। कुल 117 भारतीय एथलीट जो है वो पदक की तलाश में यहाँ पर हैं। तो दो चीज़ें बन रही हैं यहाँ पर, एक तो ये डेट्स आपको याद रखनी है कि 26 जुलाई से लेकर 11 अगस्त 2024 तक, और कितने एथलीट, 117 भारतीय एथलीट जो हैं इसमें भाग ले रहे हैं। और अगर अपन आगे बात करें इसमें नेक्स्ट, तो ये है कि पेरिस ओलंपिक में 16 खेलों में कितने खेल हैं टोटल, 16 खेलों में भारतीय एथलीट हिस्सा ले रहे हैं। 117 एथलीट हैं और एक और 16 खेल हैं। 117 तो एथलीट हैं और खेल कितने हैं, 16। 16 खेलों में भारतीय 117 एथलीट जो हैं वो हिस्सा ले रहे हैं। इसमें कौन-कौन से खेल हैं, इसमें खेल जो हैं वो है तीरंदाज, एथलेटिक्स, बैडमिंटन, मुक्केबाजी, घुड़सवार, golf, hockey, judo, rowing, rowing, shooting, swimming, table tennis और टेनिस। इसमें कुल 69 पदक स्पर्धाएं जो हैं वो शामिल हैं। तो यहाँ पर 16 खेल, 117 एथलीट, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। कौन-कौन से खेल इसमें हैं जहाँ पर भारतीय जो है पदकों की तलाश में हैं। तो आगे बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर कि यहाँ पर आगे बात करें तो पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में स्वर्ण पदक कर जीत कर टोक्यो 2020 में इतिहास रचने वाले कौन थे, नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा ने क्या किया था 2020 में, 2020 में जो टोक्यो ओलंपिक हुआ था कौन सा ओलंपिक हुआ था? टोक्यो ओलंपिक हुआ था। वहाँ पर इन्होंने भाला फेंक स्पर्धा में जो है इतिहास रचा था, गोल्ड मेडल लिया था इन्होंने। और फ्रांस में उनतीस सदस्यीय भारतीय एथलीट दल का हिस्सा है ये। ये जो फ्रांस में जो भारतीय एथलीट की दल है उनका ये नीरज चोपड़ा कौन है? हिस्सा है, दल का हिस्सा है। और भारत की पेरिस 2024 की ओलंपिक मेडल टेली में अपना योगदान देने की मुझे लगता है ये पूरी कोशिश करेंगे। मुझे क्या पूरे सभी भारतवासियों को लगता है कि ये पूरी कोशिश करेंगे। तो इनको हमारे सभी भारतीयों की जो है तहे दिल से शुभकामनाएं हैं कि ये हमारे लिए, हमारे देश के लिए मेडल लेके आए। बैडमिंटन खिलाड़ी जो हैं कौन? बैडमिंटन खिलाड़ी हैं PV Sindhu, weight lifter Mirabai Chanu, मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन और हरमनप्रीत सिंह की अगुवाई में भारतीय पुरुष हॉकी टीम के चुनिंदा खिलाड़ी पेरिस दो हज़ार Paris Olympic 2024 में भारतीय दल में शामिल होने, शामिल होने वाले अन्य ओलंपिक पदक विजेता होंगे। ठीक है, ये सारे बैडमिंटन खिलाड़ी में पीवी संधू, मीराबाई चानू, मुक्केबाजी में लवलीना बोर बोरगोहेन और हरमनप्रीत, ये सभी जो हैं और कुछ भारतीय पुरुष हॉकी टीम के चुनिंदा खिलाड़ी जो हैं वो Paris Olympic 2024 में भारतीय दल में शामिल होने वाले ओलंपिक विजेता होंगे, ऐसा हम सबको लगता है। और अगर हम बात करें मनु भाकर, जिन्होंने अभी कांस्य पदक जीता है निशाना निशानेबाजी में, अविनाश सांबले, अंतिम पंघाल, रोहन बोपन्ना, चिराग शेट्टी, सात्विक साई राज, रंकी रेड्डी, विनेश फोगाट और अमन सहरावत जैसे खिलाड़ी भी Paris Olympic 2024 में भारत की ओलंपिक पदक तालिका में शामिल होने के लिए उत्सुक होंगे। और उसके बाद अगर हम आगे बात करें कि अब तक अब तक ओलंपिक में भारत ने कितने जो है मेडल जीते हैं, ये अभी इस ओलंपिक की बात नहीं कर रहा मैं, कुल पीछे जो जितने भी ओलंपिक में अब तक 35 पदक जो है भारत ने जीते हैं। और दिलचस्प बात यह है कि नॉर्मन प्रिचर्ड का दोहरा रजत था, जिसने पेरिस 1900 में, पेरिस में जो ओलंपिक हुए थे 1900 में भारत का खाता खोला था। ये पुरानी बात है, ये इस ओलंपिक से रिलेटेड नहीं है। उसके बाद बात करें टोक्यो में जो 2020 का ओलंपिक हुआ था, एक स्वर्ण जीता था भारत ने और स्वर्ण पदक सहित सात पदकों के साथ भारत ने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया था और हमारे एथलीट वहां से लौटे थे। पेरिस 2024 में जो ओलंपिक हो रहे हैं, पेरिस में जो 2024 के ओलंपिक हो रहे हैं, उसमें अपनी गिनती को और बेहतर करने की हम सब के जो एथलीट हैं चाहे तो वो उस दिशा में प्रयास कर रहे हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें ओलंपिक खेल पेरिस 2024 के मेडल टेली में भारतीय एथलीटों के अगर अपने नज़र डालें पदकों पर कि कौन-कौन से पदक किस-किस खेल में प्राप्त हुए हैं, तो भारतीय एथलीटों ने Paris Olympic 2024 में तीन पदक जीते हैं। अब तक कितने पदक जीते हैं? तीन पदक जीते हैं और तीनों पदक जो हैं वो कांस्य हैं। कांस्य पदक जीते हैं। अभी जो है गोल्ड मेडल नहीं आया भारत के हिस्से में, अब तक कांस्य पदक जो हैं जीते हैं और आगे का सफ़र अभी जारी है। ये तीनों पदक जो है ना वो शूटिंग में मिले हैं अभी तक, और किस किस को मिले हैं और शूटिंग में किस टाइप के ये पदक मिले हैं, तो यहाँ पर अपन ये सारणी देख सकते हैं कि एथलीट का नाम है यहाँ पर मनु भाकर। इन्होंने जो है महिला में 10 मीटर एयर पिस्टल राइफल में ये प्रतिस्पर्धा जीती है, शूटिंग की प्रतिस्पर्धा थी, इनको कांस्य पदक मिला है। और एक मनु भाकर और sarabjotsingh ने संयुक्त रूप से 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम थी ये इनकी, और शूटिंग में ये पदक जीता है और ये पदक भी कांस्य पदक है। और दूसरे हैं swapnilkusalae, जिन्होंने पुरुषों में 50 मीटर राइफल में जो है थ्री पोजीशन में ये शूटिंग में ही कांस्य पदक जीता है। और मैं अब इन तीनों की फ़ोटो भी दिखाऊंगा आपको। ये तीनों हैं जिन्होंने भारत का मान बढ़ाया है। ये manubhaker हैं, सरबजीत हैं और ये कुसाले सर हैं, कुसाले साहब हैं। इन तीनों ने जो है भारत का मान बढ़ाया है, कांस्य पदक विजेता हैं ये, और ये तीनों के तीनों शूटिंग से रिलेटेड हैं। तो दोस्तों ये थी अब तक की Paris Olympic 2024 के संबंध में जानकारी। जैसे जैसे जानकारी और मिलेंगे, हमारे खाते में और पदक आएंगे, वैसे वैसे हम लोग आपको आपसे इनसे, इन पदकों से, इन लोगों से, इन भारतीय खिलाड़ियों से, एथलीटों से आपको रूबरू कराते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।